पहाडों में गिरा चीन का बोईंग 737 एरक्राफ्ट पहाडों में दिखा धुए का गुबार आपको बता दें 132 यात्रियों के साथ चाइना का या विमान गुआंग्शी छुआंग में क्रेश हो गया है इस पूरी दुरगटना का वीडियो वाइरल हो रहा है पूरी वीडियो में आग की लप्टनों के साथ धुए के गुबार देखने को मिल रहे है चीन के सिविल एवियेशन एड्मिनिस्टिशन ने बताया है कि बोईंग 737 एरक्राफ्ट कुन्मिंग से जुआंग्शो शेहर जा रहा था बोईंग 737 का बूझो शेहर के ऊपर से गुजरते वक्त संपर्क तूट गया चाइना आवियेशन रिवियू द्वारा एक वीडियो भी ट्वीट किया गया है ये एक अनवेरिफाइड अकाउंट है इस अकाउंट के द्वारा विमान के अंधिम पलों के बारे में बताया गया है दावा किया गया है कि विमान तेजी से नीचा आया और पहाड़ियों से ठक्रा कर क्रेश हो गया सुत्रों की माने तो इस पूरी घटना का वीडियो एक अस्थानी माइनिंग कमपनी के सिक्यूरिटी केमरे में क्याद हुआ है फिलाल इस विमान में कितने लोग की मौत हुई या कितने लोग घायल हुए इस बात की पुष्टी अभी तक नहीं हो पाई है लेकिन बताये या भी जा रहा है कि अविमान ज्यादा पुराना नहीं था और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारी चनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा फिस्बुक पेज को फॉलो कर लिजिए ताकि हर नए वीडियो का नोटिफेकेशन आपको मिलता रहे